हे गाइस, कैसे हो सब लोग? Welcome back to Apna College. और आज हम देखने वाले हैं एक बहुत ही बढ़िया सवाल, that is balanced parenthesis. ये कई बार आपसे कोडिंग इंटरव्यूज में पूछ लिया जाएगा और ये कोडिंग राउंड्स में भी कई बार कोड करने को आ जाता है। सो, शुरू करते हैं इसे। सो balanced paranthesis में मान लीजिए आपके पास ये वाली स्ट्रिंग है, ठीक है, और ये balanced paranthesis है, राइट। ये मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि अगर आपने ये देखा है कि इस वाले ओपनिंग ब्रैकेट के लिए इसका सेम क्लोजिंग ब्रैकेट है और वो इधर आ चुका है, राइट। और अगर हम ये वाला ओपनिंग ब्रैकेट देखें, that is our square opening bracket, इसके लिए मेरे पास स्क्वायर क्लोजिंग ब्रैकेट है और ऐसे ही मेरे पास कर्ली ओपनिंग ब्रैकेट के लिए कर्ली क्लोजिंग ब्रैकेट है। अब एक अनबैलेंस्ड पैरेंथेसिस को देखते हैं, राइट। सो अनबैलेंस्ड पैरेंथेसिस है ये, राइट। वो क्यों? क्योंकि इस वाले स्क्वायर ओपनिंग ब्रैकेट के लिए स्क्वायर क्लोजिंग ब्रैकेट तो है, लेकिन इस वाले कर्ली ओपनिंग ब्रैकेट के लिए स्क्वायर क्लोजिंग ब्रैकेट है। सो ये दोनों मैच नहीं कर रहे, तो इसलिए ये इनवैलिड है, राइट। सो ये हम इसे क्या बोलेंगे, अनबैलेंस्ड पैरेंथेसिस है, राइट। सो अप्रोच देखिए हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, राइट। सो उसके लिए हम यूज़ करेंगे स्टैक, राइट। सो हम क्या करने वाले होंगे, हम एक एक करके कोई भी मेरा अगर ओपनिंग ब्रैकेट आ रहा है तो उसे पुश कर देंगे अपने स्टैक में, राइट। और जब भी मेरा क्लोजिंग ब्रैकेट आएगा तो हम उस स्टैक का टॉप मैच करेंगे कि यार वो सिमिलर मेरा ओपनिंग ब्रैकेट पड़ा हुआ है या नहीं, और वो अगर पड़ा हुआ होगा तो मैं उसे पॉप कर दूंगा, और लास्ट में अगर मेरा स्टैक एम्प्टी होगा तो मैं ट्रू रिटर्न कर दूंगा। सो, सबसे पहले जब मैं आइटरेट करूँगा तो, तो मेरे को ये वाला ब्रैकेट मिलेगा, तो मैंने इसे स्टैक में पुश कर दिया, राइट। फिर उसके बाद मेरे को ये वाला ओपनिंग ब्रैकेट मिलेगा, इसको भी मैंने स्टैक में फिर पुश कर दिया। Then मुझे स्क्वायर ओपनिंग ब्रैकेट मिलेगा, फिर हमने स्क्वायर ओपनिंग ब्रैकेट को भी पुश कर दिया। Then हमें एक स्क्वायर क्लोजिंग ब्रैकेट मिला और मैंने देखा कि यार मेरे टॉप ऑफ द स्टैक पे भी स्क्वायर ओपनिंग ब्रैकेट पड़ा हुआ है। सो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और मैं इसको यहाँ से हटा दूंगा, राइट। सो हम सिमिलर वे में ये जो मेरा राउंड क्लोजिंग ब्रैकेट मिला मुझे, और मैंने यहाँ पे देखा राउंड ओपनिंग ब्रैकेट पड़ा हुआ है मेरे स्टैक के टॉप पे, तो मैंने इसे फिर से पॉप कर दिया। Then last में जब हम देखेंगे कि यार ये जो मेरा लास्ट कैरेक्टर आया, सो हमने इसको और जो मेरा स्टैक का टॉप था इसको मैच किया, ये दोनों आपस में कैंसिल हो रहे हैं, तो मैंने फिर से स्टैक में से पॉप कर दिया और मैंने देखा कि यार ये मेरी वैलिड स्ट्रिंग है क्योंकि मेरा स्टैक भी एम्प्टी है और बीच में मुझे कोई भी डिस्क्रिपेंसी नहीं मिली। एक इनवैलिड स्ट्रिंग का एग्जांपल लेते हैं। सो ये हमारी एक इनवैलिड स्ट्रिंग है, राइट। ये हमने डिस्कस भी किया था, अनबैलेंस्ड है ये। सो इसमें जो हमारा Algorithm काम करेगा वो देखिए कैसे करेगा। सबसे पहले मेरा ये वाला ओपनिंग ब्रैकेट आया, ये पुश हो गया। Then मेरा राउंड ओपनिंग ब्रैकेट आया, ये भी पुश हो गया। Then square opening bracket आया, ये भी पुश हो गया। Then मेरा एक स्क्वायर क्लोजिंग ब्रैकेट आया, इसने स्क्वायर ओपनिंग ब्रैकेट को कैंसिल कर दिया और मेरा स्क्वायर ओपनिंग ब्रैकेट पॉप हो गया स्टैक में से। Then हमने देखा कि यार मेरा कौन सा कैरेक्टर आया, that is my curly closing bracket, और टॉप पे मेरा राउंड ओपनिंग ब्रैकेट पड़ा हुआ है। सो ये दोनों मैच नहीं कर रहे, राइट। सो इस केस में मैं कह दूंगा कि यार मेरी इनवैलिड स्ट्रिंग है और मैं यहीं से ब्रेक कर जाऊंगा और फॉल्स रिटर्न कर दूंगा, राइट। सो I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया। So let's code it guys. So guys अब हम balanced paranthesis के कोड में बढ़ते हैं। तो उसके लिए एक स्ट्रिंग ले लेते हैं, राइट, जिसमें हम स्टोर कर रहे होंगे अपनी जो स्ट्रिंग है, ठीक है। सो उसमें हमने स्ट्रिंग ले ली है वाली जो हमने डिस्कस की थी।
राइट। सो ये हमारी स्ट्रिंग है, ये बैलेंस्ड है या नहीं, इसके लिए हम एक मेथड बनाएंगे इज वैलिड करके। अगर वो ट्रू रिटर्न करेगा तो हम आउटपुट कर देंगे कि वो वैलिड स्ट्रिंग है, वरना वो इनवैलिड स्ट्रिंग है। So if is valid of S true होगा तो हम सी आउट कर देंगे वैलिड स्ट्रिंग, वरना आउटपुट कर देंगे इनवैलिड स्ट्रिंग, राइट। सो अपना इस वैलिड फंक्शन बना लेते हैं। ये बूलियन टाइप रिटर्न कर रहा होगा, सो बूल इज वैलिड, इसके अंदर जाएगी मेरी एक स्ट्रिंग, स्ट्रिंग एस। सबसे पहले एक वेरिएबल में हम स्ट्रिंग की लेंथ स्टोर करा लेते हैं। So int n equals to S dot length या फिर एस डॉट साइज। एक स्टैक डिक्लेयर कर लेते हैं कैरेक्टर्स का, so stack char S T, right. So इसके बाद एक वेरिएबल बना लेते हैं आंसर, जो कि बता रहा होगा कि मेरी स्ट्रिंग वैलिड है या नहीं। सो बूलियन टाइप का होगा वो। So bool answer equals to true. Initially मान लेते हैं कि यार मेरी स्ट्रिंग बैलेंस थी, आइटरेट करते हैं अपनी स्ट्रिंग पे। So for int I equals to zero, I less than n, I plus plus. तो अगर मेरी करंट जो कैरेक्टर है स्ट्रिंग का वो कोई भी ओपनिंग ब्रैकेट है, let it be curly opening bracket या फिर राउंड ओपनिंग ब्रैकेट या फिर स्क्वायर ओपनिंग ब्रैकेट, तो मुझे इसे सीधा सीधा पुश करना है अपनी स्टैक पे। So if my S of I is a curly opening bracket और it is a round opening bracket और it's a square opening bracket, तो भैया सीधा सीधा पुश कर दो इसे स्टैक पे। So S T dot push S of I, ठीक है। अब हम तीन और केस देखेंगे कि जब वो एक क्लोजिंग ब्रैकेट है तो क्लोजिंग ब्रैकेट हमारे तीन तरीके के हो सकते हैं, या तो वो कर्ली क्लोजिंग ब्रैकेट होगा, राउंड क्लोजिंग ब्रैकेट होगा, या फिर वो एक स्क्वायर क्लोजिंग ब्रैकेट होगा। एल्स if मेरा S of I is a round closing bracket, तो उस केस में मेरे को सबसे पहले चेक करना है क्या मेरा स्टैक का टॉप एक राउंड ओपनिंग ब्रैकेट है, तो उस केस में तो मेरे को सीधा सीधा पॉप करना है और आगे बढ़ जाना है। So if my S T dot top is a round opening bracket, तो भैया सीधा सीधा पॉप करो एस टी डॉट पॉप और आगे बढ़ जाओ, राइट। वरना अगर वो ऐसा नहीं है तो मैं पहले पहले तो अपने आंसर में फॉल्स मार्क कर दूंगा कि भाई मेरी स्ट्रिंग बैलेंस नहीं है, so answer equals to false हो गया, एंड यहाँ से हम ब्रेक कर जाएंगे। और यही तीन केस मैं लिख दूंगा अपने बाकियों के लिए भी, जो कि होंगे मेरे क्लोजिंग ब्रैकेट्स, राइट। सो मैं इनको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। ये आ गया मेरा स्क्वायर के लिए, तो यहाँ पे भी स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर ओपनिंग ब्रैकेट, राइट। और यहाँ पे मेरा कर्ली आ जाएगा, so curly closing bracket and curly opening bracket, right. So ये तो मैंने आइटरेट करके अपनी स्ट्रिंग में जो काम करना था वो कर लिया। अब लास्ट में मुझे क्या देखना है कि भाई इस फॉर लूप के ख़त्म होने के बाद क्या मेरे स्टैक में कुछ एलिमेंट्स बचे हैं, यानी अगर उसमें एलिमेंट्स बचे हैं, या इसका क्या मतलब है कि कुछ मेरे ओपनिंग ब्रैकेट्स हैं जो कि रह गए हैं मेरे स्टैक में, तो मैं नहीं बोल सकता कि मेरी स्ट्रिंग बैलेंस थी क्योंकि नंबर ऑफ ओपनिंग और नंबर ऑफ क्लोजिंग ब्रैकेट बराबर नहीं है। सो यार यहाँ पे पॉप करने से पहले हमें ये भी देखना पड़ेगा कि क्या मेरा स्टैक एम्प्टी तो नहीं है। सो if top access करने से पहले उसे एम्प्टी नहीं होना चाहिए ना। So if S T is not empty and, ठीक है, सो ये कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। तो इसको भी हर चीज़ में इनकॉर्पोरेट कर देते हैं, राइट। अब अपनी वो जो लास्ट हमने कंडीशन डिस्कस की थी कि अगर मेरा स्टैक एम्प्टी नहीं है तब भी मेरे को फॉल्स रिटर्न करना है। So if my stack is not empty तो रिटर्न कर दो फॉल्स, राइट, वरना आंसर रिटर्न कर दो। सो यहाँ हमने अपना इस वैलिड फंक्शन भी पूरा बना लिया है, ठीक है। सो अब इसको रन करके देखते हैं। Let's save it, run it. So जैसे कि हमने रन किया, ये एक वैलिड स्ट्रिंग आ गई है, राइट। और अगर मैं अपनी स्ट्रिंग चेंज करूँगा तो क्या पता इनवैलिड बन जाए। एक बार इनवैलिड स्ट्रिंग भी इसके अंदर भेज के देखते हैं, ठीक है। So let's run our code. So जैसे कि हमने देखा ये इनवैलिड स्ट्रिंग आ गई, और अगर नंबर ऑफ ब्रैकेट्स हम कम कर दे तो ऑब्वियस ही बात है वो एक इनवैलिड स्ट्रिंग होगी ही होगी। इसको भी रन करके देख लेते हैं। सो जैसे कि हमने रन किया इनवैलिड स्ट्रिंग हमारा आ गया है। सो आई होप आपको balanced paranthesis कैसे कोड करते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, अच्छे से समझ में आ चुका है। सो ऐसी कोडिंग करते रहिए, अपनी कोडिंग स्किल्स को इंप्रूव करिए, नए नए एल्गोरिदम सीखिए। हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।